कि आप लोग मेरी आवाज सुन पा रहे हों कि चला जाएं फिर सुरू करा जाएं दर तो मुझे भी लगा फासला देखकर पर मैं आगे बढ़ता गया रास्ता देखकर मेरी मंजिल खुद बखुद मेरे पास आती गई मेरी मंजिल खुद बखुद मेरे पास आती गई मेरा अंसला देखकर नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार पीवीर स्ट्रडी में तो साथियों अगर आप भी कुछ पाना चाहते हैं कुछ करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा मौका है क्योंकि यह टाइम जो है दूबारा नहीं आता हूं आगे बढ़ा जाए कुछ भी आपका सवाल है तो आप कमेंट करिए चला जाए आगे बढ़ा जाए अफनिया तिवारी जी कमेंट आ रहा आपका पूनम ज कि ओके देखिए चात्रों आपको इस क्रिन पर कुछ दीख रहा है बताओ दीख रहा ना भाई यह बहुत ही मस्त कलास होने वाली बहुत ही आलक कलास होने वाली आज आज आपकी पहली कलाफ है डियलेट वालों के लिए ऐसा मानलों फार्स समेश्टर 2021 जितने भी कुश्च कहां से होती है अंक से है आज आपकी लाइब नंबर दो है अब फार्स्ट कलास में सिर्फ सिलेबस हुआ था बस बाकी कोई पढ़ाई नहीं हुई थी पहली कलास में तो पढ़ाई तो आज से ही सुरू होगी ठीक है डियलेट फार्स्ट समेस्टर है तो अगर हम बात करें पहले की साथियों तो मैंने आपको पहला चैप्टर दिखाया था कल की कलास में पहला चैप्टर का नाम है संख्या हूं किसा खेलना कुल मिला के संख्या के बारे में ही है एक प्रकार से cricket के ना नमबर सिश्टम की कुछ आधार भुछ चीजें हैं पहले चैप्टर में जिन acceso hvis पढ़ने अंक आपने सुना होगा कि अक्सर सुना भी पढ़ता है कहीं न कहीं न हम ओ आवाज आ रही है न हमारी कोई दिक्कत तो नहीं हो रही न आप यह भाई बार युट तो क्लियर है न सभी बोलो हाँ आप कुछ मस्त है न कि दो बात करते हैं सबसे पहले हमें क्या पढ़ना हैं चैप्र करनाम है संक्या तथा संक्यांक का बोध क्या नाम है अध्यावन यावन कजी नाम है और तंक तथा संक्यांक का जाए 2-3 के थिन से है संख्या अंक का बोध मतलब संख्या और संख्या के अंकों के बारे में ही पढ़ना इसमें और कुछ है नहीं तो साथियों सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे कहbaby पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग सबसे पहले संक्या कि अगर हम बात करें गडित की तो शुरूआत होती अंक से अंक के बारे में आप लोग जानते होग नहीं मुझे यह बताऊ पहले अंक से ही mathematics की सुरूआत होती है अंक के बिना कुछ भी नही है का लूंज नहीं है तो कुछ भी नहीं है एदा तू जो नहीं है मतलब अंक जो नहीं है तो मैं तो गानें भी लगे अरे वैसे ठोड़ा चिलल लिह अलगबात अनल tapi कि क्या होता है इस क्रीण पर आपको दिख रहा है ऐसे चिन I give जो संख्याओं को लिखने की काम आता है एक प्रकार का यह क्या सिंबल चिन्न होता है जो संख्याओं के लिखने के काम आता है अंक काला है ओ कि अपने पॉघ लिखे रहना आपको क्लियरली जैसे कि आपको इसमें अस्पस्ट हो रहा होगा जीरो वन टू थ्री फोर वगएरा वगएरा कि नाइन तक होते मैं कुछ चीजें आपको दिखाना चाहता था और लेकिन यहां पर टाइपिंग नहीं हुई है तो मैं वैसे बता देता हूँ आपको फिलहाल इंग्लीज में पिजिट आर सिंगल सिंबल्स मुझे वैसे इंगलिफ नहीं आती हिंदी में ही मैं पढ़ाऊंगा लेकिन कुछ चीज़ें इंगलिफ में बोल रहा हूं जिससे लोगों को अच्छे समझ में आएं पिजिट आर सिंगल सिंबल्स यूज टू यूज टू रिपर्जेंट नंबर्स रिपर्जेंट नंबर्स इन मैट पतलब डिजिट क्या है एक सिंगल सिंबल है डिजिट और डिजिट और डिजिट और जो लोग इंगलिस पढ़ते हैं उन्हें मालूम होगा कहां लगता है क् कि डिजिट एक सेधिक होते हैं ना नौ तक होते हैं जीरो से नौ तक लेकिन उनकी टोटल संख्या दस होती है इसमें संख्या पद्दती में यह बात भी आपको याद रखना है कि संख्या पद्दती में डिजिट कितने होते हैं दस होते हैं एक बाइनरी नंबर सिस्टम होता ऑन चाने हैं याधारी संच्या पद्धती yamu अंपर डिजिट और यह सफ एक जी 12-21 । यूप संख्या पद्धती जो आपकी यह 10 phase चेलो से नाइन तक FR आपे समझ गए ज्यादा टाइम भी हमें नहीं विताना है ठीक है आपने यहां तिवारी इंग्लिस सेंटर भाई इनको क्या दिक्कत है देखलो भाई कमेंट हो गया चलो अंक आप समझ गए दूसरा है साथियों संख्या वैसे इसकी कहीं परिभासा लिखने को नहीं आता है कि कहीं आप से कोई पूछेगा कहीं लिखना पड़ेगा न नंबर क्या है आपने देखा होगा अकसर जैसे यहां पर लिखा है when पाइब लिखा वह क्या है थै कि आहें वो ँणक है का लिकिन जो once even लिखा वो क्या है तो संख्या में गिनते हैं तो वहां तो sब्सख्या बोलते हैं आप तो यहां पर अंक को बोल Redo को याला की बहाँ आना ii तो बोग वोती है जैसे आपने सुना ओका कोई चीज खरीतने जाते हैं तो कहते हैं कि पैसा लेके आये होग नहीं получится आस lot बोलते हैं नस बजार गये हो मेला गयो साधी परोजन में भह ey पाइसा लीयोगा नहीं ऑफिव कि पाइसा हम लोग कहीं नहीं देते हैं पोल देते कर अई है जहाज नहीं हम लोग पैसा निदें हम लोग रूपया देते लेकिन लोग बोलते पैसा है दो बोलते हैं ला गदना कम या ग्लाश के लिए ॐ फिरी में लगता है रुपए लगता है तो असीका है आप से सत्र आप से लेते तब हम कहते हैं 590 राखे लेकिन अगर वह 100 पैशां कोल रूपए ह reve camera गया कि अंधु चल रहो है क्यों चल रहा है साल लाका यह मुझे लग रहा थोड़ा बहुत बफरींग कर रहा है कुछ रहा है क्या है यूं चल रहा है यह यह बाते यह लग है निक यह लेकिन अगर रहा हम डी कोई भी अंक दोर एक है एक साथ है जैसे 1717 हो गया तो यह एक संख्या हो गई यह क्या हो गया एक संख्या हो गया पूरा ठीक है यह क्या है एक अंक है यहां पर बगल में मैंने छे लिखा यह भी क्या है एक अंक है लेकिन अगर मैंने दोनों के एक मिला दिया यह 56 हो गया तो यह क्या है एक संख्या हो गई यानि हम कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक संख्याओं के समू को क्या कहते हैं स्वरी दो या दो से अधिक अंकों के समू को संख्या कहते हैं दो से अधिक अंकों के समू को संख्या कहते हैं समझ गए ना आप लोग मेरी बातों को क्लियर हो रही ना थोड़ा बहुत वीडियो फसराओ का परिशान नहीं हो ना बिल्कुल भी परिशान नहीं हो न सब अच्छा चलेगा ठीक है तो यह बाते हैं जो आप समझ गए कि आगे बढ़ा जाएं तो इस्टम थोड़ा हैं कर रहा है मुझे लग रहा है कि थोड़ा सिस्टम हैं कर रहा जाना नहीं कहीं हां चलो आगे बढ़ते हैं तो यह अंक हो गया संख्या हो गई कि अंक को एक और परिभासा से देखा जा सकता है जैसे नीची आप देखो लिखा है कि रोवन टू थ्री डाट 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 नाइन उसे छात्रों क्या होता है पता आपको उसमें सिर्फ दो अंक होते हैं उसके बारे में आगे हम आपको पढ़ाएंगे इसमें अभी से लेबस में नहीं है तो यह अधारी संख्या पद्दती में सिर्फ जीरो और वन होता है किवल दो अंक होता है लेकिन जो संख्या पद्दती हम लोग दैनी जीवन में पढ़ते है यूज करते हुशि में 10 अंक होता है झीन पने स्क्रिन पर देखो दिखु रहा है जद्रोफिले कर के ना इन तक यह आप समझ गए संख्या क्या होती है अंग्या क्या होती वह इसके बाद हम बढ़ते हैं संख्या के परकार में हम आपको कुछ डीटियल दिखाएंगे संख्या के परकार में कुछ डीटियल में आप लोगों को पढ़ना है आप लोग सभी रेडी होना सभी तो चलो पेज खोल लीजिए और अपना पैन ओन ओपन करिए चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं बनाएए कलम संख्या के परकार क्या लिखेंगे आप संख्या के परकार अब हम कुछ डीटियल में आगे बढ़ेंगे ठीक है प्यारे साथियों संख्या के परकार में क्या पढ़ने वाले हैं आप जानते हो संख्या के परकार में मुख्य रूप से संख्या सिर्फ दो परकार की होती है कौन-कौन दो प्रकार की, मतलब संख्या का जो जनम हुआ था न, तो इनके दो ही भाई हुए थे, मतलब एक वास्तविक संख्या थी, एक कौन सी थी, कालपनिक संख्या थी सैयार होना सभी, चलो, क्या लिखोगे संख्या के परकार, अपने हतिवारी जी कमेंट आपका आ रहा है, नोटिफिकेशन यूटूब ने नहीं दिया है, बच्चे का मैं मुझे पता है, लेकिन आप लोग कलास को सेर करेंगे और लाइक करेंगे, यह आपने प्रॉमिस किया पहले ही, अगर आप लाइक सेर नहीं करेंगे तो हो सकता आगे दिक्कत हो जाए, इसमें आप पढ़ेंगे संख्या के परकार में मुख रूप से यह दो ही होती है, एक होती है वास्तविक संख्या, क्या होती है, वास्तविक संख्या होती है, एक होती है कल्पनिक संख्या, तो आप लिखो एक वास्तिविक संख्या एक क्या लिखोगे काल्पनिक संख्या एक वास्तिविक संख्या लिखोगे एक क्या लिखोगे काल्पनिक संख्या एक वास्तिविक संख्या आप उत दिखराई स्क्रीन पर यह क्या है काल्पनिक संख्या देखिए समझते चलिएगा कल्पनिक संख्या को साथ ही बोलते हैं क्या इमेजनरी नंबर क्या बोलते हैं इमेजनरी इस्पेलिंग बड़ा जीब टाइप किया इंगलिस वाली इमेज लिखोगे फिर आई या नार वाई लिखो ऐसे इमेजनरी नंबर यानि कल्पनिक संख्या है ठीक है और इसे क्या बोलते हैं रियल नंबर क्या बोलते हैं इसे रियल नंबर यानि जो संख्या का प्रकार है मुख रूप से दो प्रकार होता है एक वास्तविक होता है क्या होता है क्या होता है क्या होता है क्या होता है वास्तविक और कल्पनिक होता है एक परमिय संख्या एक अपरमिय संख्या लेकिन यह साधू हो गए इनकी साधी बिया नहीं हुई इनके कोई लरका बच्चा नहीं हुई हम लोग मानेंगे कि इनका कोई नहीं है जैसे बोलते हैं देशी बहांसाम गाम निर्बस ही आएं स्मझे लोग इनका यहीं परिवार खतम हो जाएगा इसके आगे इनका कुछ नहीं बढ़ने वाला है लेकिन इसमें बढ़ेगा इनका बंस जो है आगे चलेगा कहां तक जाये को पता है देखते हैं कहां तक जाता है यह क्या है आप यहां पर लिखोगे पर्मिय संख्या और यह क्या अपर्मिय संख्या इसे इंगलिस में क्या बोलते हैं जानते हो रेफनल नंबर बोलते हैं यहां तक बना लो फटफट क्या बोलते हैं भाईया रेफनल नंबर कि इसे क्या बोलते हैं कि अमजते चलिए बहुत ही प्यार फे बहुत डीटियल में बता रहा हूं जिनको बेसिक सीखना है ना उनके लिए भी बड़ा इंप्वर्टेंट है भी तो बड़ाय करना है तो कर लो अलता यहां पर बॉलाक कर दिया जाता है चुप इससे कोई जानता भी नहीं है थीक है यह तो पढ़ लो यह पर जो तुम जिस उमीद से आया हो ना वह नहीं होता आ है ना-ना बिलकूल नहीं लिए लिए मा मिटाऊं मैंने कहा ना संख्या मुक्रूप से दो परकार की होती है एक होती है एक कल्फनिक होती है वच को इसलाब इसे हम लोग पूरी जिंदगी पड़ते हैं फूरी जिन्दगी उच्छ करते हैं निदी के पाप कहता नहीं बेटा तू इंजीनियर बनेगा डाक्टर बनेगा माता कहती है लेकिन बड़ा होता है तो क्या होता है यूपिटेट की परिक्षा के लिए लगना उम्दर्ना पर्दसन होता लाठी पढ़ती है मार पढ़ती है फुहारा पढ़ता है खुपड़ी फूटती है तब वास्तविक और कल्पनिक अब वास्तविक संख्या का मैंने बताया इनकी फैमली आगे बढ़ती है इनकी साधी ब्याहा हो जाता है इनके दो बच्चे होते हैं वास्तविक के कौन-कौन यीदा पर्मिय होता लगना कुछ नहीं होताई इसके क्या आपर मिय संख्या का कोई नहीं है नजी अपर मिय संख्या की यहां पर आप लोगों में जगा होगी तो आप इसे मिटाना नहीं नीचे बनाते जाना अध्या में में जगा नहीं इस इसको मिटा रहे घिका है पर्मिय case नीचे बढ़ा लेना आप लोग जगा होगी अ जिखेना भाइत में आप लोगों में जगा होगी तो पर्मिय संख्या में नीचे बढ़ा लेना अजब दार्मेंद्र को बलक करिए सर पांच मिनट के लिए principle को पाँच मिनट के लिए ब्लॉक करें संख्या कोई परकार नहीं होता है हएं परमिय संख्या यानि रैफणल नंबर और इनकी फैमली आगे बढ़ती है ब स्क्राइब ने इनकी फेमिली क्या होती है Via aगे बढ़ती है और कितने परकार होते हैं इनके इनके कई बैटवा हो थे भाई लगडाउन का असार है इनके उपर देखो इधर समझो चलो कितने परकार चलिए देखिए इसमें बहुत जो भी आप लोग पढ़ोगे लगबग बहुत सारी चीजें हैं फिलाल हम थोड़ी ही पढ़ेंगे बहुत ज्यादा डेटियल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि आपके दिलेबस में नहीं है वी टीसी फार्स समेश्टर वालों के इनमें क्या हो क्या बोलते हैं नेचुरल नंबर दूसरा होता है पूर्ड संख्या हम तीनी बात करेंगे बस उसे ज्यादा नहीं है इंगलिस में बोलते हैं होल नंबर लिखा क्लियर यह क्या लिखा पूर्ड अरे वो पुडांक वाल अड़ा है चुर्की वाला हुं ठीक है मनीज पांडे मनीज जी बिल्कुल पहली कलास है मान के चलो वसे है तो लाइब दूसरा क्योंकि पहले में हम सिलेबस डिसकस किये थे लेकिन पढ़ाई वाली पहली कलास है अग्षम जी आपका भी कमेंट आ रहा है मनीज जी आपका भी कमेंट आ रहा है और कादिर है लेकिन हमें पढ़ाना है तो कमेंट नहीं पढ़पाएंगे आ यह मुशीबत है बाई बाबु कि मैं सबका नाम ही बोलूं तो देख रहा हूं मैं सब के माउस काम नहीं कर रहा मुझे लग रहा है मैं Katie सिस्टम है नहीं कामकिजू इता हो ज़्टतो गड़वड पहको विस्तों गड़ग है तो अगला इसमें क्या है एक और भी पार्ट है मैंने कहा ना इनके तीन बच्चे उते इनके तीन बच्चे होते हैं एक होता है पुदांग imports कि जिसे इंटीजर बोलते हैं कि क्या बोलते हैं इंटीजर पुडांग संख्या यानि इंटीजर नंबर ठीक है हो गया यह क्या होते हैं इनके तीन टाइप होते हैं बाबु क्या होते हैं यह सब इनके टाइप होते हैं इनके प्रकार होते हैं किसके परमिय संख्या के रिकिन आप परमिय संख्या का कोई प्रकार नहीं होता है आप परमिय संख्या में हम कोई ऐसा टाइप नहीं होता जिसे हम यहां explain कर सके कि समझ गये ना आप लोग मेरी बात चले आगे चलो ठीक है डन आप सिस्टम कुछ हैंग कर रहा है इसकी भी कुछ गडबड हो रही क्योंकि बहुत यूज हुआ दिन बर यह बहुत एडिटिंग अगरा हुआ है यह काफी ठक गया बचारा आप चलो प्रकृतिक संख्या के बारे में हम बात करेंगे इस स्क्रीन पर आपको दिखाएंगे आप ध्यान से देखना एक-एक के बारे में जितना पढ़े हो सबसे पहले मैंने आपको वास्तिविक संख्या के बारे में पढ़ाया तो वास्तिविक संख्या क्या होती है इस स्क्रीन पे देखो वास्तिविक संख्या क्या है इस स्क्रीन पे देखिए और मुझे बताइए समझ रहे हो कुछ की नहीं से पर्मिय संख्या और अपर्मिय संख्या के समूं को समलित रूप से वास्तविक संख्या के नाम से जाना जाता है भई अभी मैंने क्या पढ़ाया था आपको ऐसे ही कुछ तो पढ़ाया था ना ऐसे ही कुछ तो पढ़ाया था ना क्या पढ़ाया था कि वास्तविक संख्या के दो प्रकार होते हैं मैंने यही पढ़ाया था एक पर्मिये एक अपर्मिये तो आप इसकी परिभासा जान लो वास्तविक संख्या की पर्मिय और आपर्मिय संख्या के संबलित रूप को ही वास्तविक संख्या कहते हैं यानि ऐसे जानलो कि वास्तविक संख्या जो है वो पर्मिय और अपर्मिय संख्या से ही मिलके बनी है पर्मिय अपर्मिय के अलावा वास्तविक संख्या कुछ भी नहीं है तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है यह माना की महफिल जमा है हसी है ना ऐसे कुछ है ना तो बस वास्तविक संख्या और आप पर्मिय मिलके क्या बनती वास्तविक संख्या, इसके बारे में आप समझ गए, टाइटल आपने डाला होगा, पहले मैं दिखाया हूं सारा अभी तक, उसके बाद साथियों हमें पढ़ना चाहिए पर्मिय संख्या के बारे में न, क्योंकि पहले संख्या का परकार श वास्तविक संख्या के दो परकार होते हैं कौन के एक पर्मिय एक आपर्मिय तो हम वास्तविक संख्या समझ लिए अब हम कि मश seinem जैंगी क्या फिन कि अब हम संन्ख्या क्या होती है इनँ या संख्या इस्क्रीन पे देखिये समझे और कोशिस करें मैंने बताता हूं पर ये संख्या एक ऐसी संख्या होती है जिसे हम भिन्न के रूप में परदर्सित कर सकते हैं यानि पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं ठीक है मनीश पांडे जी सोमवार मंगलवार बुधवार बाबु ठीक है सबता में तीन दिन तो मुआर मंगलवार बुधवार तीन दिन ये कलास होगी डेली नहीं होगी तो मुआर मंगलवार बुधवार मंडे ट्यूज़े बिडिनस टे फुल मिला के मोटा मोटा ऐसे समझे लो बाबू कि वो संख्या जिसे हम पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं वो रेफनल नंबर कहलाती है लेकिन यहां पर ध्यान रहें कि Q डज नाट इकल 0 इस तरह से लिख तो सकते हो लेकिन कभी भी Q0 के बराबर नहीं हो सकता है कि क्यू कभी भी 0 के बराबर नहीं हो सकता इसको तोड़ा detail में समझ लीजिए बिस्तार से समझा दें फिर हम आगे बढ़ें हां थोड़ा सा रुकना मैं इसको detail में थोड़ा दिखाऊंगा कि समझ यह कातियों जैसे बहुत सारे नंबर्स हैं आप कहोगे कि पर्मिया पर्मिये अंतर कैसे समझते हैं कैसे समझते हैं कि आजकल लोगों के सिर्फ एक मुखवटा लगा होता है कि कहां तो इतना लगा है लगा है कि वास्तों में हम जो आपको कैमरे के सामने दिख रहे हो सकता वो ना हूँ हूं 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 हो सकता है हम आपको यहां बहुत सीधे फादे दिख रहें पढ़ा रहें अच्छे से और अपने देश समाज में अपने अडोस पडोस घर परिवार में बहुत जद लड़ाई जगणा करते हों तो लोगों के मन में लोगों के दिल में हमारी वो छभी भी बुरा नहीं देख रहा हूं कितने गंदं हैं है थे घंदे नहीं है ऐसे समझा रहें बस इतना प्रकार का जैसे और गहनओूल का चिन्न लगा है तो अगर वो हट सकता है आसानी से, यानि उसका वर्गमूल या घनमूल एक पूर संख्या है अगर, तब वो रेफनल नंबर होगी, अन्य था ही रेफनल नंबर होती है, कुल मिला कि यह जानलो कि अधिकान सभी संख्याइं रेफनल ही होती है, अधिकान सभी संख्याइं पर्मिये ही होती है, कुछ मात्र संख्याइं ऐसी हैं जो अपर्मिये हैं बस, बाकि जितना हम लोग पढ़ते लिखते हैं, अक्सर हर जगा पर्मिये संख्याई मिलती है, अपर्मिये संख्या और पर्मिये संख्या में थोड़ा अंतर समझोगे तो में detail में समझाऊंगा अंतर देखे तभी समझता होगे अपर मिये आज के बाद ना आपको कभी इसमें confusion नहीं होगी यह हमारी गारंटी है लेकिन कलाश छोड़ के ना जाना तुम वादे हजार करके समझो तो यह पान क्यों का मतलब क्या मेरे साथ ही यहां देखो है जैसे अगर मनें लिखा सेवन तो 17 क्या है चैँए यह एक रेफ्णल नंबर है क्योंकि हम इसे लिख सकते हैं सेवन आपाफानवन और सेवन अपानवन को हम कहते हैं कि यह प्ल Dusien कि रूपका है कि को लो सकते हैं कि ही बोलो हा अ कि ऐसा हम कह सकते हैं यह प्यापान क्योंके रूप का है लेकिन हमारे प्यारे साथी यह बताओ कि अंडरूट सेवन क्या यह पर्मिय संख्या है कि आ या नहीं बोलो मनीज जी कमेंट आ रहा है तरबेश रगुवीर तुरेश जाट कलमान और कौन है भई कि अबाड़े पढ़ाई से सो में 90 सैंघ और एक गुट है ओर को यरफनल यह पटा पट यह बताओ पढ़ाय है यह सलमान जी बहुत बहुत बताई है कि बताइए कि देखे सब बोलना है रेफनल है कुछ बोल रहा है रेफनल है ठीक है कोशिज करो फिलाल कोशिज करो कुछ भी कोशिज करो तुम कुछ भी करो कि देखो मैं बताता हूं कि इसे हम क्या कह सकते हैं यह एक इरेफनल नंबर है विकाद भीकेन राइट ऐसे लिख सकता हूं यह बताओ भाई क्या यह पीए पान क्यूंके बराबर है बोलो यह पीए पान क्यूंके बराबर है नहीं है ना क्योंकि इसका जो वर्गमूल का चिन्न है वो नहीं हट सकता है इसका जो वर्गमूल का चिन्न है वो हट नहीं सकता कभी भी नहीं हट सकता यह हटेगा एक सर्थ पे इसका जो भी वर्गमूल निकालने के बाद दसामलों में आ जाएगा पॉइंट में तो पॉइंट में आ जाएगा तो वो पिये पान क्यू के फार्म का कभी नहीं आएगा यानि वो संख्या जो वर्गमूल या घनमूल के चिन्न के अंदर लिखी है लेकिन उसका वर्गमूल या घनमूल पूरी तरह पे ना निकल सके मतलब एक पूर्ड संख्या ना निकल सके कुलमिला के मोटा मोटा यह जान लो कि जो संख्या पूर्ड घन या पूर्ड वर्ग नहीं है अगर उसके उपर वर्गमूल या घनमूल का चिन लग गया है तो वो अपर्मिय संख्या है, वो पर्मिय संख्या नहीं है आपको जीवन में ऐसी ही संख्या है आपने सामने मिलेंगी बाकी अपर्मिय में और कुछ मिलता नहीं जादा ठीक है समझ में है ना लेकिन आप कहोगे कि भईया फिर जिस पे वर्गमूल लग गया वो अपर्मिय होती सभी क्या नहीं जिस पे वर्गमूल या घनमूल का चिन लग गया वो सभी अपर्मिय नहीं होती है इसमें भी कंडिशन है वोट पैंट पहिन लिया कोई दाड़ी लखा लिया ना तो वो अनान मंतरी मोधी जी नहीं का लाएगा मोधी जी बनने के लिए पहले चाय बेचना पड़ेगा लोगों का विश्वास जीतना पड़ेगा है ना तब मोधी बनेगा कोई तो समझो इधर कैसे देखिए वर्गमूल का चिन लग जाने से ही कोई अपर्मिय नहीं होता है या पर्मिय नहीं होता है जहां पर समझिए जैसे अगर मने लिखा अंडरूट 49 तो यह तो आपर्मिय नहीं है यह तो एक पर्मिय संख्यारेफिनल नंबर है काओगे कैसे जमगो कई से चूतिया बना रहा हुआ इतना देर से ब्रकूप समझ रखा है यहांद जिसके कैसे चूतिया ब्रकूप समझ रखा है एक बार कहता कि सकती है जिस पर कर मूल लगा हैं ऑर कहतार पर पर कर सब शका야 लिए है क्योंकि भाई इसका वर्गमूल निकल जाएगा बबुब प्लस माइड लग ना मतलब इसका जो वर्गमूल आ रहा रहा न ये चीज ये वास्तों में ये पर्मिए नहीं परमिये उसका जो प्रोड़क्ट निकल के आ रहा वो परमिये है लेकिन उधर वाले में ये समस्या थी कि उसका वर्गमूल पुरी तरह फे निकल ही नहीं रहा था ठीक है मज़रोन आप लोग ये मुसीवत थी उसमें चलो समझो पूरी कहां नहीं समझो डिटील में समझो अच्छे समझो है हम लिग सकते हैं सेबन को क्या कि यह क्या रेफनल नंबर है कि समझे न आप लोग को सिस्टम आज हैं कर रहा है आप लोग समझने की कोशिस करिए और पढ़ते चलिए बिल्कुल भी टेंसन मत लीजिए हमारी कोशी से बेहतर से बेहतर हो क्लास्तों में चलानी ही है ठीक है कि समझ में आई न आ ला Спाइनग का वर्ग होता है वही अपरमी होता है नहीं इसका भर आप बी यह जान लो कि कोई भी नंबर वह और गेनल यह गनमूल यह चिन्न के अंदर लिखी है लेकिन उसका वर्गमूल पूरी तराफ या घनमूल नहीं निकल सकता है तो और एरेफनल है आपरमिय है जैसे मानलो मैंने लिखा 101 यह आपरमिय है और लेकिन अगर मैं लिखूं भया 100 तो यह परमिय है बाबू क्यों क्योंकि इसका वर्गमूल एक पूड संख्या निकल जाएगी एक पूड संख्या प्लस माइनस आप 10 लिख सकते हो लेकिन इसका तुम नहीं लिख सकते हो 10 इसका 10 पॉइंट सम्थिंग आएगा दस हमलों में आ जाएगा एक पूड संख्या नहीं आएगा कि अब आप अर यह घन मुल के चिन्द के अंदर अगर मैंने लिख दिया कि पचम 25 पंचे 125 मान लो नहीं 125 नहीं 124 अब 124 का कोई भी घन नंबर नहीं होगा कि पांच आ जाएगा आठ आ जाएगा ऐसा कुछ नहीं होगा तो यह क्या है एक अपर्मिय संख्या है लेकिन अगर इसमें मैं लिख दूँ मेरे भाई मेरे साथी कि 125 यहां पे तीन घात लगी मतलब घन मूल है यह क्या है यह क्या यह पर्मिय है यह भी पर मियुए लेकिन यह अपरमिय यह यह क्या परमी समझ गयाना पादल भारत भारत द्राज राम सुमन देभी पंडे आपको समझ में आ रहा है ना हो सकता है कुछ नाम मैं गलत बोल रहा हूं क्योंकि मुझे बहुत छोटा दिख रहा है दूर में मैं बहुत नीचे गुस के उसमें देख नहीं रहा हूं फिर भी आप समझ गया कि मैं आपी को बोल रहा हूं कि मैं आ रहा ना चाप लीजिए बहुत ज़्यादा डिटियल में जाने का टाइम नहीं इसके बारे में जब हम लोग अगला समेश्टर में पढ़ेंगे तो और डिटियल में पढ़ेंगे अगाधल भ्रतवाज देखो अभी देर में आओगे त우स नहीं होने वाला है धिके देर में आओगे तो स्के लिए टाइम से आना पढ़ता है वी इस के यूजर्श के टाइम सोमवार मंगलवर बुधवार रात के तो कुछ नहीं होने वालंआ है। थीक है देर में आओगे तो कुछ नहीं होने वाला है उसके लिए टाइम से आना पढ़ता है। क्लास के टाइम सोमभार मंगलान वार बुद्वार रात के 10 बजे से। सब्सक्राइब तीन दिन रात के 10 बजे से अगर आप हमारे साथ जूडते हो तो हम बिल्कुल फ्री में आपको फ़र्श समेश्टर का कंपलीट कोर्स पढ़ाएंगे तो मुआर मंगलवार बुधवार तीन दिन सब्सक्राइब याद रखना रात के 10 बजे ठीक है बाकी के च क्यां जो हा गए वह कि बताओ कर कोई कर नंबर मै्नस में है यह यह रेफोनेल है यह रेफोनेल ड़ी नहीं है ए लोगे लिए असथा बिल या अर मतलब ये पर्मीए संखया है इसका मतलब ये आपर्मींए संख Canad है का है चारा इंग्लें सेंटर लीर आतीैंज ही तो एक ऐसी चीज जो इनसान को बरबाद करती है आंखों में लिड tussen लोगिन दिल करार यह मोहबत भी क्या चीज होती है यार इसके होते हैं जिनेक दिल में करार नहीं रहेगा गाना श्रङ सब्सक्राइब नहीं रहेगा तुम्हें नीद कहां से आएगी नहीं आएगी कि इसके लिए कुछ जगाना पड़ता इसमें अंदर में ऐसे नहीं पढ़ाई होती है बहुत नीद आती है देखें हो कि नहीं एक आदमी कहानी बताओं मैं नहीं यार मारेगा क्या मेरी हिंवत नहीं है इसके बाद उसने क्या किया कोबरा निकाला वह लिया था कहीं से कोबरा सांप क्या किया उसकी रजाई में डाला बोला देख जलेगा के नहीं उठके भागा उसको बुखार था कितना एक सो चाट डिगरी बुखार था उठने को उसकी हिम्मत नहीं थी इतना ज्यादा पस्त था लेकिन जब देखा कि नाक साप ऐसे वाला कि उसका बुखार उकार सब भाग गया है कि वह है कि मतलब उस नींद उस तकलीफ से जादी बड़ी तकलीफ आने वाली थी सामने तो आप इसको भी याद रखो नहीं पड़ोगे ना तो भी जो नींद आ रही ना आगे चलके नोकरी नहीं मिलेगी छोकर नहीं मिलेगा साधी बिया नहीं होगा देश परिवार समाज में सब्ताने मारेंगे फिर क्या होगा फिर को बरफ जादा भी सहला लोग डसेंगे समझ रहो इसलिए नींद जो आ रही ना उसे समझाओ पीछे आने वाला और खतरनाक है कि ना समझ गए ना तो इसलिए तो अगर तुम्हें भी नीद आ रही तो फिर अपने आने वाले बच्चों को क्या सिखा हो गई अगे चले देखो समझें यहां पे मैंने कहा यह अपर्मिय है इसका आंसर होगा आर यह अपनल लंबर है यह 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 पर्मिय संख्या है समझ गए ना तो इससे यह निसकर अइसे है वो को अपर्मिय संख्या होती है मैंने आपको जो समझाय है आप समझ गयोंगे मोटा मोटा यह समझ लो कि जो संक्या हां कर आदर रूट या घनमूल या वरगमूल के चिन्द के अंदर में हैं उसका वगमूल या घनमूल पूरी तरह पर नहीं निकल सकता है फिर सब्सक्राइब अगर कहीं मिलते हैं तो वो सभी क्या है अपर में संख्या रेफनल नंबर नहीं है यह जो और मेरे भाई मेरे बाबू मेरे साथी की इनका अगर मान दिया है और इनके बारे में चर्चा नहीं की गई है रूप मैं अपनी परवा हमें चलते हैं जो हम लोग पढ़ने वाले थे उस पे चलो भाई दिखाओ दिखाता हूं मैं आपको आपने क्या क्या पढ़ा संख्या के बारे में पढ़ा संख्या दो परकार की होती है संख्या के दो लड़का बच्चा होता है एक वास्तविक होता एक कल्पनिक होता है वास्तविक का मतलब जो वास्तों में होता है कल्पनिक का मतलब जिसके बारे में हम सिर्फ कल्पना करते हैं होता नहीं है वास्तविक संक्या के दो क्वा तंतान पैदा होती मालो बच्चे में कलपनिक संख्या के कोई नहीं होता निर बस ये राय जाता वैसे हैं वास्तिविक संख्या के दो कौन-कौन होते हैं वास्तिविक संख्या के दो कौन-कौन होते हैं एक पर्मिय संख्या होती है एक अपर्मिय होती है ठीक है वास्तिविक संख्या के कौन-कौन होता है दो पार्ट होता है वास्तिविक संख्या का एक पर्मिय होता है एक अपर्मि भी पढ़ा दिया मैंने आपको क्या क्या पढ़ाया वास्तविक पढ़ा दिया पर्मिया पर्मिय भी पढ़ा दिया कि कालपनिक के बारे में लाश्ट में पढ़ेंगे अब यह वास्तविक संख्या के भी दो तीन मुख्य भाग होते हैं। वासिविक के नहीं स्वरी पर्म्य संख्या के पर्म्य संख्या के मुख्य तीन भाग कौन क्यों से नियुक्ष्चत्य होती है एक two saannaghy gratis area तिए हमझ आप के नहीं तो प्रकृति संख्या क्या है नेचूरल नंबर क्या है आपके सामने इस्क्रीन पे देखो लिखा है प्रकृतिक नाम में बहुत कुछ बसा है बोलो बसा एक नी परकृतिक बोलने के बाद ही याद आ जाता है पेड़ पौधे पहाड परबत बन पेड़ चीता हाथी भालू बंदर यानि वह संख्या और अटिफीसियल नहीं है अटिफीसियल तरीके से नहीं बनाई गई है वह क्या है नेचूरल नंबर है वह क्या है प् कि संख्या बनाने कंवें केकल खाना चलता है का नहीं पिर भी जीयरो कीшая आप ने किया था की करी ज्यूआ नहीं है रिजवान आलम बाबू आपका इंटरनेट साहीं पर रेजवान आलम इंटरनेट साही कल लो तो परिभ्यासा स्क्रीन पर आपको दिख गई वह संख्याएं जो एक से शुरू होकर गिंती को और बढ़ती हैं उसे प्रक्रति संख्या कहते हैं प्रक्रति संख्या के संगरह को कैप्टल यन से डिनोट करते हैं इसको इंगलिस में नेचुरल नंबर कहा जाता है मतलब एक से ले करके अनंत तक कहा तक एक से ले करके अनंत तक की जो संख्याएं वह क्या होती है प्रक्रतिक संख्याएं होती नेचुरल नंबर होती है यहां पर टाइपिंग माश्टर ने थोड़ी गलती किया है जे उन्होंने लिखा है कि एक से सुरू होकर गिंती की और बढ़ती है ने गिंती की और बढ़ती और और मतलब और प्लोब है याला ओर और नहीं कि कि इसमें ज्यादा कुछ नहीं है आगे बढ़ेंगे अभी में जो समझने वाला है उसमें समझाएंगे अगला है साथियों पूर्ड संख्या जिसे बोलते होल नंबर देखो बाबू आप लोग कलास को लाइक करो नहीं तो ऐसे आतमा बहुत दुखी होती अंदर से ठीक है मज़ा नहीं आती बिल्कुल भी आप लोग लाइक नहीं करोगे और कलास को सेर करना आपकी जिम्मेदारी है अपने साथियों साह पार्टियों में जितने भी आपके साथी लोग है न सब को कलास को सेर करिए अगर आप सेर नहीं करते हो न तो हमारी अंतर सा आत्मा नहीं कह कि लाली सब हैं नहीं वैसे बता रहा हूं जिनके हैं वह ऐसा करते हैं समझे रहो बहुत कुछ छोड़ना पड़ता है तो आप लोग थोड़ा तो इस त्याग का मतलब समझो कि कितनी मेहनत होती है इस कलास के पीछे ऑली अभी कोई गाली दे रहा है कोई नंगणा नाच दिखा रहा है कुछ मथालेधार तुछ तुम लोगो खुबभी करोगो देखो अभी मैं किसी को करूप तो यहीं पर तुम खुब शेयर करोगे देखो मश्टर वक्रिया होता है लेकिन मैं पड़ा रहा हूं तो उसको नहीं सेयर करोगे नहीं इसमें कुछ मजाई नहीं मजा ही लेते लेते आज का भारत का इवास क्या हो रहा है एक दूसरे की सजा बन जा रहा है तो भाई शेयर किया करो बाबू ठीक है क्लास को लाइक भी किया करो ठीक है और हाँ बेसिक जीरो लेबल मैंने लेबल बढ़ा दिया है अब आपका नए साल से इंटर्मीडियेट और कॉम्पटीफन की कलासे रन करेंगी फटाफट अब जीरो लेबल सिर्फ संडे को आएगी रात के नौ बज़े ठीक है अगला बात करते हैं प्रकृतिक संख्या के बाद में पूर्ण संख्या क्या होती भई जीरो तथा प्रकृतिक संख्याओं के संभलित रूप को पूर्ण संख्या कहते हैं पूर्ण संख्याओं के संगरा को डबलू से परदर्सित करते हैं यानि जो यह नेचुरल नंबर थी न किसमें जीरो को भी मिला देते हैं बस यह जो पूरी सभी संख्याय बंती है वो होल नंबर का लाती थिए पूर संख्याय का लाती है ठीक है ठीक है ठीक है अगे है कुड़ आंक देखो ऐसे ऐसे कटनााक है कि देख्टी करा जी रो की कोंज कि ने किया था देख्टी यह मोधी जी ने किया दननी वह प्रभू कहां हू आप मतलए मोधी जी को इतना belki ना करो यार अभी मोधी जी वह ऐसे भी बोल रहे थे कि बच्चों पहले परिक्षा में कटिन-कटिन सवाल किया करो तो आफान वाले अपने आ जाएंगे लेकिन मोदी जी ऐसा तो बच्चों की सब लंका लग जाएगी कटिने प्रस्ण में उल्जे रहेंगे सरल वाला भी चूट जायागा तो ऐसा नहीं होता है मैं चूट समझ गया न अगला इंटीजन नंबर इंटीजन नंबर क्या होता भई अग्युद परकृतिक संख्याओं के संग्रह में 0 तथा रिड़ातमक या रिड़ पुड़ांकों को सामिल करने पर जो संख्या बनती है वो पुड़ांक संख्या का लाती है कुल मिला करके मोटा मोटा यह जान लो कि जो आप पूर्ड संख्या पढ़ रहे थे उससे एक कदम और आगे बढ़ना है बस जो आप पूर्ड संख्या पढ़ रहे थे उससे एक कदम और आगे बढ़ना है बस ठीक है पूर्ड संख्या से एक कदम और आगे का मतलब यह है कि पूर्ड संख्या में केवल प्लस वाली संख्याएं ली जाती थी और इसमें क्या होगा पुडांक में इसमें माइनस वाली संख्याएं भी सामिल हो जाएंगी ठीक है यानि पुडांग की बात यसे हो जाएगी कि माइनस आनंद से माइनस आनंद से ले करके और प्लस आनंद तक की जितनी संख्या हैं सभी क्या होती है यानि जो भी नंबर तुम्हें दिखाई पड़े कहीं सुनाई पड़े देश दुनिया में वो सभी क्या पुडांग चाहे वो रिड में है, चाहे वो धन में है, चाहे जैसे 5 हो गया, प्लस का 9 हो गया, प्लस में तुम देख रहे 18 बटा 40 है, माइनस में 1 बटा 7 है, माइनस में 3 बटा माइनस का 9 है, ये सबी क्या है, ये सबी पुढांक, ये धन पुढांक है, रिड पुढांक है, रिड देनल मैंनस मैंनस पलос हो जाएगा है इसमें कुछ समझना नहीं है say नहीं हाँ याद ओ विलकुल तर्ली ठीक है और žाथ पमजने वाला आप आएगा जिसमें समझ आई बास्तों में इसमें समझना कुछ नहीं था यह समझने वाला आ गया एव थी दे आजा कि अंधिने वाला आया आप कि समझने वाले में क्या भई संख्या क्या होती है कि इतना देर चिलाते चिलाते मुह सुख गया लेकिन आप लोगों को थोड़ी तरफ नहीं आई कि लास को कम से कम लाइक तो कर दो और कुछ नहीं कर सकते हो तो हम संख्या की परिभासा कई तरह दिया जाता है वो शंख्या है जो कहते हैं दो जीरो से विभाज हो जाएं हम कहलाती है लेकिन हम इसको नहीं मानते यह थोड़ा कठीन है यह जीरो से विभाजित वाली थोड़ी कठीन है क्योंकि अगर कोई नंबर मान लो हम मानते हैं इनकी परिभासा कि जो संख्या दो से विभाजित हो जाए वो सम होती है तो भैया ऐसे तो फिर हम लोग सम भी सम पहचानने में बुड़े हो जाएंगे नाती पोता आई जाएंगे भैचानने पाएंगे तब तक तो क्या करते हैं थोड़ा modern जमाने का तरीका लगाएंगे अगर मैं ऐसे नंबर दे दिया दो से भाग करने पर अगर पट जाए तो सम है निथा भी सम है तो हम इनको दो साई से भाग करेंगे तो सुबेर हो जाएंगे इतना बड़ा नंबर को जब भाग करेंगे पूरा तो बहुत टाइम लग जाएगा थिक है है तो हम ये कह सकते हैं कि वह संख्या वह संख्या जिसका लाइष्ट का अंख लाइष्ट डिजिट 02-568 इसमें से अगर कोई है तो वो सम संख्या है अन था क्या है भी सम्षाउं इसमाज और बरमा कि अनिल भर्मा जी बिलकुल हमारी सुभ काम नहीं है कि आप सफ़लों आगे बढ़ें इन्होंने लिखा है कि गुरू आखिर गुरू होता है जाहे वह यूटूब से पढ़ाया हो अब यह यह तो एक माद्या मैं यूटूब है न हम लोगों के मिलने का जुलने का जुडने का एक मद्यम इसमें यूटूब का मद्यम यह है लेटर भेज रहे हो कुलOME लेजारत देखjisim 170 न वह रही आलम लोक रात के डस-ग्रा बज रहे हैं सब्सक्राइए का फायदा उठाओ कुछ तो रंगर रंग कारिकरम देख रहा होगा मोबाइल में उस तो चुपए देखने वाला देख रहा होगा रजाइम गुजके कोनों अगला ना देख पाए अपना अपना है ना कहते ना करम आज जो करोगे उसका फलकल मिलेगा कुछ तो टीलेट की कलास में रात बारा बज़े हमारे साथ जुड़ा है लाइब खुछ मोबाइल में चुपए से लाइब देख रहा है कुछ और यह जानेगा ना जो देख रहा है चलो छोड़ो उस बटाओ अधिक है तो यह क्या हो गया वह संख्या है वह संख्या है जिनका लाष्ट का अंक के 02468 है वह क्या है वह समसंख्या है तो मुझे यह बताऊ मेरे भाई ये समसंख्या भी समसंख्या है ले इनन भाग दिया आप जान गए न ये क्या है इसको देखो एक नजर देखो मगर प्यार से 0 2 Rose 810 में से कुछ लाइस्ट मेरे इसका लाइस्ट का आंग 4 है मेरे भाई क्या है फोर है मैंने कहा था कि अगर इसमें से कुछ भी एतो यहनि वह संख्या या नीए संख्या किया समसंख्या इस तरह से देख कर के आप कुछ भी जाल जाओगे है आरती मौर्या अगर पढ़ना तो आज क्या और पहली कलास पढ़ाई की सुरुवात इसी कलास से हुई है, रोज नहीं सोमवार मंगलवार बुधवार रात के 10 बजे देखना सोमवार मंगलवार बुधवार रात के 10 बजे से ये कलास चलेगी बिल्कुल फ्री चलेगी, एक घंटे से कम नहीं चलेगी, एक घंटे से जादा ही चलेगी, और चालिस से पैतालिस दिन में पानलो की लगबख से ले बस आपका कमपलीट हो जाए, ठीक है, लेकिन टाइम काफी ओबर हो रहा, विसम संख्या के बारे में भी बात कर लेते हैं, विसम संख्या, हाँ, इसे बोलते हैं आड नमबर, क्या बोलते हैं, आच नमबर, इसे capital O से डिनोट करते हैं, संख्या को बोलते हैं, Eлен नमबर, इबेन नमबर बोलते हैं इसे इसे रिनोट करते हैं इस दिखाया था न साइद तो विसम संख्या क्या होती है भई वो संख्या जिसका लाश्ट का अंक वो संख्या जिसका लाश्ट डिजिट 13579 होता है वो विसम संख्या का लाती है ठीक है संक्या क्या हो जिसका लाश्ट का एंक औंती मंक क्या हो पोफ्रेशा थ्री फइप सर्व संक्या मैं से ऐगर कुछ है तो वह क्या है भी थम संक्या है कि समझ गए ना आप मतलब भाग वाग नहीं करना वो सब जमाना पुराना है अगर हम भाग करेंगे तो इतनी बड़ी संख्या अगर हम आपको लिख के देंगे तो आप दिन भर भाग करोगे साम तक करते रहोगे साम को चार गाली दे के बंद कर दोगे काओगे हटाओ इसा माइस्टर खतरनाक है नहीं है पताओ अगर दोगे इतनी बड़ी संख्या को सोचो कि इतना देर लगेगा दो मिनट लगेगा एक मिनट लगेगा आज कल भागम भाग मची यह लोग कार छोड़के ट्रेन में आए ट्रेन छोड़के बुलट रेन खोज रहें और तुम इसको भाग दोगे आज इ इतनी में पूरा दिन लग जाता था अज वह वांच से नक compare इमेर में ड held दीजिए समझ गए ना तो सम भी सम समझ गए ये कलास एक घंटे से काफी ज्यादा क्यों रही मुझे लग रहा है और बंद भी करना चाहिए काफी टाइम हो गया है इसके आगे हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे दिखा देता हूं एक नजर देख लो इसक्रीन पर इसके आगे हम पढ़ेंगे भाजे संख्या जैसे बोलते हैं कंपोजिट नंबर भाजे संख्या का एक दूसरा नाम योगिक संख्या भी है योगी नहीं योगिक अरे वो रफायन विग्यान वाला योगिक नहीं जैसे कंपाउंड बोलते हैं यहां कंपोजिट नंबर होगा ठीक है इसके बाद अगला हम लोग इसमें पढ़ेंगे साहभाजे नहीं साहभाजी के पहले अभाज पढ़ेंगे प्राइम नंबर जिसे रूड संख्याएं कहते हैं यह सब अगली कलास में पढ़ेंगे याद रखना प्राइम नंबर प्रिशाब मिसरा जी गुड इबनिंग गुड इबनिंग बेरी बेरी गुड इबनिंग मनीश स्वाती अनुपम सुरेश कुमार रागुबेंद्र राम सुम्रेन सुम्रन आने लगा पढ़ने मुझे चलो मुकेश चौहान अगर्ल गलेक्सी प्रियंका कुमारी मधुयादो मोनिका सुमन कुमार ठीक है सबका कमेंट आ रहा मुझे सबका दिख रहा है लेकिन कोई मुझे भी तो देखो न परमिय संख्या यह तो मैंने पढ़ाई दिया आ कि अगल मंगल वार को रात के 10 बजे से 11 बजे के बीच में बुद्वार को भी पढ़ेंगे उसके बाद फिर आपको इंतजार करना है रिवीजन करते रहना है अगले सब्सक्राइब फिर से हम तीन दिन पढ़ाएंगे ठीक है अभी सिर्प तीन दिन हाँ जिनको सातों दिन पढ़ना है सातों दिन की क्लास उपलब्ध है आप पीबियार स्टडी एप डाउनलोड करिए पीबियार स्टडी एप में आपको सातों दिन क्लासे मिलेंगी आप जाकर करके फर्स समेस्टर का कोर्स इन्रोल करिए ठीक है सातों दिन आपको क्लासे मिलेंगी रोज बाकी य कि रिजवान आलम बाबू देखो यह मैथ है यह पीडियप में समझ में नहीं आता है ठीक है रिजवान आलम है आपकी चले गए इसमें हम आपको पीडियप में दे दिये बताओ बच्चा चलो मैंने च्छाप दिया यह कि गपाज संख्या है एक यह भाज संख्या है यह भाज संख्या फिल्डियप में बह्ते बसका Dare अब आप लोगों से एक अग्रा है अनुरोध यह कि आपिश को जादा प्र जादा जितना हो सकेweg कमें जितना जादा लोगों यह उतनी अंतर आतमा को खुसी मिलती है थोड़ा और बहतर करने की एक चाहत होती है लेकिन अगर आप लोग सेयर नहीं करेंगे ब्यूज बहुत कम आते हैं तो बिल्कुल दिल नहीं करता अंदर से और यूटूब पे टोटल फ्री है ठीक है यूटूब पे टोटल फ्री है सब्सक्राइब के अंदर भी फ्री क्लास है लेकिन इसमें प्रीमियम क्लास भी आपको पता है यह लाखों का हम लोग सेटप लगाते हैं जो आप तक क्लास पहुंचती है ठीक है ब्राडबेंड इंटरनेट दो तीन लगे हुए आ मोबाइल का रिचार्ज इतना महेंगा हो यूटूब पर हमारे साथ देखते रहें एप के अंदर फ्री वाला क्लास भी है जाके आप इंडॉल करें फ्री वाला ही जाके देखो एप्लिकेशन में ठीक है उसमें इकठा मिल जाएगी यूटूब पे के मिलती है बहुत बहुत हैं कि आप सभी को दिल से धन्यवाद से करोगे ना पका सेर करोगे ना